हालो प्रेंज आप सभी लोगों का हमारे चैनल में एक बार प्रिशे स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं आलो मैजे से बना नास्ता हम इसमें वेशन का बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे बच्चों को बहुत पसंद आती हैं प्रेंज आप एक बार बार खाने का मन इसको हम कैसे बनाते हैं आए देखते हैं वीडियो में हम 300 ग्राम मैदा लिये हैं इसमें थोड़ा सा नमक दो बड़े चम्मच रिफाइन डाल कर एक चुटकी अजवाइन को मिला कर मिक्स करेंगे नॉर्मल पानी के साथ एक डो तयार कर लेंगे जैसे आप आटा गुते है उसी तरह से हम यगडो तयार करके पाच मिनट के लिए रिष्ट पर रख देंगे हमने 500 ग्राम आलू को उबाल लिया है अब आलू को हम रोष्ट करेंगे अब आलू रोष्ट हो चुका है तड़के के लिए हम छे साथ कली लेसुन तीन हरी मिर्च एक इच अद्रक का टुकड़ा एक छोटा प्याज को डाल कर हम तड़का लगाएंगे तड़के में हम पहले पच्पोड़न का यूज करेंगे पच्पोड़न के लिए हम एक एक चुटकी धनिया जीरा मंग्राइल सौफ मेथी डाल कर हम तड़का लगाएंगे तड़का थोड़ा सा चटक जाए हम इसमें प्याज अद्रक लेसुन हरी मिर्च को डाल कर थोड़ा सा ब्राउन करेंगे तड़का ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें रोष्ट किये गए आलू को धेमी याज पर दो से तीन मिनट तक भुनेंगे फ्रेंस बारिस का सीजन आ गया है इस मौसम में पकोड़े खाने का आनन्द ही कुछ और है आप भी हमारे इस रेश्पी को आजमाए और बारिस का आनन्द ले ये भुन चुका है अब इसका रोल तयार करेंगे इधर डो हमारा अच्छे से से शेठ हो चुका है अब हम इसका थोड़ी बड़ी साइज में लोई बना कर रोटी से थोड़ा मोटा ही बेलेंगे अब फ्राइ किये हुए आलू को इस पर हम फ्रला कर इसका रोल तयार करेंगे अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके हाँ से थोड़ा चिप्टा कर लेंगे बस इसी तरह सारे पीसिस को हम तयार कर लेंगे हमने मैदे का गाढ़ा घोल तयार कर लिया है अब सारे पीसेज में घोल को लगा कर तेल में अच्छे से फ्राइ करेंगे इसको तलने के लिए आप चाहे तो रिफाइन का भी यूज कर सकते हैं इसको हम कम फ्लेम पर धीरे धीरे फ्राइ करेंगे ताकि हमारा पकाउड़ा क्रिस्पी बने अब हमारे पकाउड़ा बनकर तएयार हैं आप भी घर पर जरूर बनाएं इस रेश्पी को दोस्तों में सेर करें अगर हमारे वीडियो को पहली बार देखाए हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और इसी तरह नए नए रेस्वीज का आनंद ले हम फिर मिलेंगे आगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार